आपने हमारे स्कूल डेज में हम लोगों को बोला जाता था किसी भी नंबर इक बावर 0 इकल सु 1 होती है और स्टुडेंट से एजम्शन की तरह ट्रीट कर लेते थे तो क्या रेयलिटी में एजम्शन है और वी हैव वैलिटूफ फॉर येस वी है वैलिटूफ देखिये कैसे वैलिटूफ और समझते हैं जी जो को एक रेंडम भी कोई नंबर लेते हैं जैसे बहुत ईजी नंबर होता है 55 कि कोई भी पावस आपको पता होती है तो हमें नंबर ले रहे हैं 5 पावर 0 इकल स्टू क्या आएगा हमें नहीं बता है वैसे आप लोगों पता है कि 1 आएगा और 5 to the power 4 इस तरह से calculate करना चाहिए तो logically आपके पास चो पैटर्न है वो क्या है 5 to the power 1 का मतलब we have to multiply 5 only once so 5 into 1 we will get 5 similarly 5 square means multiply 5 twice and you will get 25 देंकि 5 into 5 gives 5 square 5 square means 25 similarly अगर 5 cube देखे तो 5 into 5 into 5 and finally you will get 125 similarly what will be the value of 5 raise to power 4 just multiply 5 4 times और यह देखिए मैंने 4 times multiply किया और यह आगया 625 एक normal pattern पर मैं देख रहा हूं कि जैसे 5 की powers increase हो रही है तो 5 से multiply होता चला जा रहा है तो 5 multiply by 5 25 25 को 5 से multiply करो 125 125 multiply by 5 625 और यह pattern चलता चला जाएगा अब इस pattern को अगर हम reverse order में देखें तो reverse order में देखिए 625 से 125 तक आप कैसे पहुच्छे कर सकते हैं when 625 is divided by 5 you will get 125 देखें यहां पर मैं division का symbol बना दे रहा हूं अगर reverse pattern में देख रहे हैं तो 625 को 5 से divide करके 125 आया similarly 125 में आपने जब 5 का division किया यह division का symbol है तो फिर 25 आजाएगा इस 25 के same better पे अगर आप 5 का division करेंगे तो 5 आएगा तो यही pattern अगर हम follow करें तो यहां से यहां तक की value जो चाहिए वो कैसे निकल सकती है similarly divided by 5 आप एक कॉमन से बताती है को 5 divided by 5 पे value क्या आती है लेकिन क्रॉस चेक करें क्या यह pattern आगे भी चल रहा है negative powers में cross check करके देख लेते हैं 5 raise to the power minus 1 आप लिख सकते हो 1 upon 5 raise to the power 1 और 1 upon 5 raise to the power 1 आता है similarly 5 raise to the power minus 2 1 upon 5 square and you will get 5 square की value जो को 25 तो यहां लिख देते है 25 देको similar pattern आप ले इस जेगा भी search कर लिया 1 divided by 5 you will get 1 upon 5 similarly 1 by 5 को 5 से divide करें 1 and 25 तो एक जो reverse का pattern था visibility by 5 से वो आप agree कर ले गए इस वज़े से 5 की पाफस 0 आपको 1 लेना पड़ा अगर आप यह 1 नहीं लेते तो फिर यह pattern disturb हो जाता जो possible नहीं था दूसरी चीज है क्या यह pattern fractional numbers में अपके भी है हम लोग cross check करके देखते हैं fractional number में कोई fractional number जैसे 5 की जगए 1 by 5 ले सकते थे नहीं लेकर हम 1 by 5 में ले रहे हम 1 by 2 लेते हैं इसका मीनिंग क्या हुआ कि 1 upon 2 into 1 upon 2 यहां पर आएगा 1 upon 2 into 1 by 4 1 upon 2 power 3 means 1 upon 2 into 1 upon 2 into 1 upon 2 and finally we will get 1 upon 8 अब इस pattern को अगर देखें तो क्या निकल के आ रहा है यहां से यहां तक आप आए कैसे बता सकते हैं देखें 1 upon 8 को जब multiply किया 2 से तो आपको 1 upon 4 में लेगा फिर देखें 1 upon 4 को 2 से multiply किजिए तो 1 upon 2 मिल जाएगा तो वो क्या रहा है reverse pattern में 2 से multiply हो रहा है यहां पर division हो रहा था natural numbers में तो इसी pattern को अगर follow किया जाए तो यहां पर 1 by 2 को 2 से multiply करो तो क्या मिल जाएगा 1 मिल जाएगा देखें 1 by 2 to the power minus 1 1 by 2 to the power minus 2 अगर इसको देखें तो आएगा 1 upon 2 raise to the power minus 1 यह minus 1 पावर नीचे आज़ी और फिर ultimately हुआ क्या यह 2 to the power minus 1 ऊपर चला तो 2 to the power 1 which will be 2 और similarly यहां देखें 1 upon 2 to the power minus 2 you will get 2 to the power 2 and finally 4 यहां क्रोस से करिए देखें multiply by 2 multiplied by 2 और ऐसे बढ़ता चला जा रहा है तो दोनों जबहों से आपने देख लिया है कि चाहें fractional number हो या फिर आपके सामने कोई integer हो दोनों ही situation में किसी भी नंबर की power 0 1 होती है अब एक बात और है यह आपका logical proof है किसी भी नंबर की इस देखते हैं इसका कोई mathematical proof हो सकता है कि रही हो सकता है क्रॉस चेक करें देखिए इसका कोई mathematical proof देखने के लिए हम एक condition लेके चल रहे हैं if x is not equal to 0 then we can write 1 equals 2 normally समझेगा x upon x अगर x 0 नहीं है तो x 1 जा x ऐसे करके cancel हो के 1 आ जाएगा तो हमने mathematical कुछ गलब तो दिखा नहीं है अच्छा आप इसमें देखिए जब कोई power ना लिखी हो तो इसका मतलब यह 1 power लिखी हो यह x raise to the power 1 जब यह power उपर जाएगी तो क्या होगी अगर सोचो x raise to the power minus 1 यह power 1 उपर जाके minus 1 हो गई और जब base सेम हो तो power add हो जाती है ऐसा सुना था तो 1 minus 1 और यह आ रहा गया x to the power 0 आप cross check करके देखो यहां पर कुछ हमने proof कर दिया यह जो 1 था वो proof हो गया x to the power 0 के तो x to the power 0 equals to 1 यह उसका mathematical proof हो गया पहले आपने logical proof देखा अब आपने उसका mathematical proof देख लिया तो कुल मुलाकी जब भी कोई चीज लॉजिक के साथ देखे तो कोश इसके उसका mathematical proof भी आपके सामने आए ठीक है उमेद करता हूं कि वीडियो आपको पसंदाया होगा thank you so much